हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
आचार्य संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है।
नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका देखना ज्योतिष दिशा सत्य की राह सुबह सुबह अपने एस्ट्रो फ्रेंड के साथ। इसी कार्यक्रम में आप सब झकझोर करके उठ जाते हैं और अपने दिन की शुरुआत इतने एनर्जी लेवल के साथ करते हैं कि दिन और दिन के ग्रहों को मजबूर होकर के आपका फेवर करना पड़ता है, आपको मनचाहा रिजल्ट देना पड़ता है। ग्रहों की स्थिति कैसी भी हो, ग्रहों में किसी भी प्रकार का प्रभाव हो और ग्रह आपके कितना भी आपको परेशान क्यों ना कर रहे हो, लेकिन हमारे कार्यक्रम में आ जाने के बाद और छोटे से जो दो प्रयोग हम बताते हैं, एक लकी अक्षर का भाग्याक्षर और दूसरा सक्सेस की, उसके बाद तो समस्त ग्रहों को आपका फेवर करना ही करना है। यकीन ना आए तो आज करके देखिएगा, बहुत कुछ मिलेगा। बता देते हैं आज आनंदनाद में क्या मिलने वाला है आपके लिए। आज हम बताएंगे आपको कि अगर आपके पति या आपका प्रेमी, आपके मंगेतर वगैरह बाहर रहते हैं, आप कई प्रकार से उनको लेकर के चिंतित रहती हैं, स्वास्थ्य, उनके भटकाव, गलत संगति, गलत आदतों में पड़ने को लेकर के, तो उसके लिए प्रयोग क्या किया जाए, यही आज का आनंदनाद का विषय रहेगा। थोड़ा सा इंतज़ार करिएगा और एक छुपी हुई सी रेखा बताएंगे हम आनंदनाद में, जिससे आप एक काम करिएगा, अपने प्रेमी या पति की हाथ की फोटो मंगाइएगा, रेखा पहचानिएगा, क्या बताएगी रेखा, थोड़ा इंतज़ार, उसको भी हम रिवील कर देंगे। पहले बात कर लेते हैं आज का पंचांग। फाल्गुन माह कृष्ण पक्ष एकादशी तिथि, इसको विजया एकादशी भी कहा जाता है, और चंद्रमा आज धनु राशि में है, नक्षत्र आज का मूल है और योग आज का हर्षण है। तदनुसार दिनांक 11 फरवरी दिन रविवार।
राहु काल का समय शाम चार बजकर तीस मिनट से छह बजे तक दिल्ली का है। अशुभ समय कहा जाता है। मांगलिक कार्य और शुभ कार्य इसमें नहीं किए जाते हैं। गुलिक काल का समय शाम तीन बजे से लेकर के चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। इसमें जो चाहें आप समस्त शुभ कामों को कर सकते हैं, काम आपके बन जाते हैं। रविवार वैसे छुट्टी का दिन, शहरों में रविवार के दिन तमाम काम निपटाए जाते हैं, लेकिन बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो रविवार को नहीं किए जाते, उसको मत करें तो बेहतर है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के ग्रहों की, और आज की स्थिति ध्यानपूर्वक नोट कर लीजिएगा। जो ग्रह आज के हैं वो आप लोग समझिए पहले। सूर्य बुध केतु मकर राशि में है, कुंभ राशि का शुक्र रहेगा, राहु कर्क राशि में, बृहस्पति तुला में, मंगल वृश्चिक में, शनि और चंद्रमा धनु राशि में एक साथ। शुरुआत मेष राशि वालों से करते हैं। आज मेष राशि वालों के लिए यात्रा में कोई कष्ट की संभावनाएं बन रही हैं। यात्रा अवॉइड करें आज तो बेहतर है। चंद्रमा आपके शनि के साथ यात्रा कारक होकर के नवम स्थान में बैठे हैं, जो कि विष योग का निर्माण कर रहे हैं। मूल्यवान वस्तु के चोरी होने या खोने की आशंका बन रही है। आज उल्टे पांव या उल्टे हाथ में लेफ्ट साइड में कुछ चोट चपेट की भी संभावना है और परिवार में भी कुछ थोड़ा सा आज उठापटक बना रहेगा। विद्यार्थी शिक्षा पर विशेष ध्यान दें, मन आज विचलित रहेगा। शुभ रंग आपके लिए बैगनी, भाग्य प्रतिशत सिक्सटी थ्री, तिरसठ। वृषभ राशि, आज वृषभ राशि वालों के लिए पेट की दिक्कत और नेत्र की दिक्कत ज़्यादा परेशान कर सकती है। गुप्त शत्रु पनप सकते हैं। कोई बैड न्यूज़ आज आपके मूड का जायका खराब कर सकता है। <coughs> कुछ बहुत बड़ा प्रोजेक्ट आज हाथ से स्किप हो सकता है, निकल सकता है, छूट सकता है। कोई बहुत प्रिय आपसे आज रूठ सकता है। घबराइएगा मत, एक परीक्षा है, पास होने की कोशिश करिएगा। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत सड़सठ, सिक्सटी सेवन। मिथुन राशि, बेहतरीन समय पर बेहतरीन निर्णय लेकर के आज अपने दिन को आप बेहतर कर सकते हैं। मित्रों के साथ से कुछ बहुत बड़ी समस्या का समाधान निकलेगा। प्रेमी प्रेमिका में आज प्रेमालाप अपने चरम पर रहेगा। वैलेंटाइन वीक को आप अच्छे से सेलिब्रेट कर सकते हैं। कुछ बड़ा प्रोजेक्ट आपके हाथ टकरा सकता है। दोस्तों की मदद से आज दिन बहुत बढ़िया बीतेगा। शुभ रंग मिथुन राशि वालों के लिए आज लाल है और भाग्य प्रतिशत 69। कर्क राशि, जीत की खुशी आज चेहरे से झलकती दिखाई देगी। मित्रता कितना काम आती है ये तो आज शाम आपको अपने आप कानों में कह जाएगा। पिता के ऊपर चला आ रहा खर्च खत्म होगा। पत्नी के साथ मनमुटाव भी आज समाप्त करने का अच्छा दिन है। बेहतरीन समय चल रहा है, गिले शिकवे तो भूलने ही चाहिए। आज एक अच्छा मौका है तो भुला लीजिएगा। संतान के दायित्वों की पूर्ति करेंगे। कॉन्ट्रैक्ट्स नए आपको मिल सकते हैं। आज कुछ दिव्य अनुभव आपको होगा, उसको आप साझा करिएगा कमेंट बॉक्स में। सफ़ेद रंग शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। सिंह राशि, क्रोध से आज कोई रिश्ता आपसे टूट सकता है, टूट सकता है। सिंह राशि वाले पॉलिटिक्स में जो अगर आज हैं, मतलब पॉलिटिक्स वाले जो हैं, आज आपका दिन है। कोई नई जिम्मेदारी मिल सकती, कोई नया पद आपको मिल सकता है, कोई नई ऊंचाई छू सकते हैं। धन के लिए जो मेहनत किया था आज शाम तक उसका फल आपको दिखेगा। नए निवेश के लिए भी समय ठीक नहीं है। दोस्ती में कदम फूंक फूंक कर आगे बढ़ाइएगा कदम, अन्यथा समस्याओं में आ सकते हैं। काला रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य है। कन्या राशि, मित्रों के साथ कहीं बाहर घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। कार्यक्रम आपके फेवर में रहेगा। नए प्रोजेक्ट पर आपको आज कुछ काम करने का आनंद अनुभव में आएगा। धन के लिए जो मेहनत आपने किया था वो मेहनत रंग लाएगा। पति पत्नी में कुछ मनमुटाव की स्थिति बन सकती है। वाहन आज स्वतः न चलाएं तो बेहतर है। विद्यार्थियों के लिए जो कन्या राशि के हैं, आज मन शिक्षा में नहीं लगेगा। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। तुला राशि, किसी विषय को लेकर के दो राहे पर रहेंगे, निर्णय लेने में बड़ी दिक्कतें होंगी। मित्रों का साथ लेकिन बना रहेगा। मित्र आपके कई तरह से काम आएंगे। धन की स्थिति भी बहुत अच्छी रहेगी। धन से कोई दिक्कत नहीं आएगी। पुराने पेंडिंग कामों को आज आप निपटा सकते हैं। व्यक्तित्व में निखार आएगा। नई नौकरी के लिए प्रयास त्याग दीजिएगा। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत अड़सठ, सिक्सटी एट। वृश्चिक राशि, फिल्मी दुनिया से जुड़े लड़कियों के लिए खास तौर पर आज बेहद खास दिन है। द्वितीयस्थ चंद्र शनि आपको गूढ़ रहस्यात्मक रोल की तरफ आपको लेके जा सकता है। वृश्चिक राशि वालों के लिए अचल संपत्ति की प्राप्ति की भी संभावनाएं बन रही हैं। वृश्चिक राशि के विद्यार्थियों के लिए आज अच्छा करेंगे, अच्छे एग्जाम में आज पास हो जाएंगे। अगर आप कोई परीक्षा देने जा रहे हैं तो उसमें कोई समस्या नहीं आएगी, बेहतरीन परफॉर्मेंस रहेगा। अचल संपत्ति भी आप खरीद सकते हैं। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत सिक्सटी टू।
धनुराशि, दोपहर तक किसी बात को लेकर के मन में बहुत ज़्यादा विकार आ जाएगा, मन आपका खिन्न हो जाएगा। अचानक से जीने का मन नहीं करेगा और किसी मित्र के साथ धोखे धोखा आदि की संभावनाओं से भी आप बहुत ज़्यादा खिन्न हो जाएंगे। नए निर्णय और बड़े निर्णय रुक जाइएगा, ये आपके लिए फेवरेबल नहीं है किसी भी रूप में, तो बड़ा और नया निर्णय भी ना लें तो बेहतर रहेगा। धनुराशि वालों के लिए नई नौकरी के लिए भी आप अभी विचार त्याग दें तो बेहतर है। अगर आपकी राशि धनु है तो वाहन चलाते समय भी आपको बहुत सावधानी आज बरतनी होगी। एक अच्छी वृद्धि की तरफ आप बढ़ रहे हैं, ये वृद्धि महसूस करिएगा, रिजल्ट थोड़ी देर में आएगा। स्लेटी रंग की शुभता है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, विदेश से शुभ संदेश की प्राप्ति, विदेशी शिक्षा के निमित्त कदम बढ़ाना चाह रहे थे तो बढ़ा सकते हैं। वाहन लेने के लिए दिन उत्तम है, विचार किया जा सकता है। नई नौकरी के लिए भी जरूर विचार करिएगा। और अगर गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसको हल्के में मत लीजिए, अभी कुछ भी आपकी तैयारी हुई नहीं है, सोच समझ करके कदम बढ़ाइएगा। शुभ रंग आपके लिए सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत उनहत्तर। कुंभ राशि, अच्छा निर्णय है, जो निर्णय जस्ट रात में आपने लिया था उसी निर्णय पर आप टिके रहिएगा, आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना पड़ेगा। और आपके जितने भी मित्र हैं उन सबको अपने निर्णय से अवगत करा दीजिए। नया मकान अगर लेना चाहते हैं तो बिल्कुल दिन उत्तम चल रहा है, आप उसकी तरफ बढ़ सकते हैं। अचल संपत्ति के निमित्त इससे अच्छा कोई समय नहीं है। जिसे प्यार करते हैं उसे और परख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत बासठ। अंतिम राशि मीन, उत्तम दिन का आरंभ हो चुका है। चंद्रमा आपके दसम में होने के कारण आपको कई प्रकार से लाभ देने जा रहा है। कार्य क्षमता भी बढ़ रही है और कार्य का दायरा भी बढ़ रहा है, दोनों वृद्धियों की तरफ बढ़ रहे हैं। और थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य पर भी ध्यान दे दीजिएगा, स्वास्थ्य आपका प्रभावित हो रहा है, शीघ्रता आपके लिए घातक रहेगी, थोड़ा सा इत्मीनान के साथ तब कदम बढ़ाइएगा। पति पत्नी के बीच में चला रहा मनमुटाव दूर हो जाएगा, बड़ों का साथ आपके साथ बना रहेगा। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत अड़सठ। ये तो राशियों का हाल बताएंगे आज कैसे पति और प्रेमी को दूर रह करके भी कब्जे में रखा जाए। <laughs> चलिए जान लेते हैं आज का भाग्य अक्षर।
मेष के लिए वाह है, वृषभ के लिए राम, मिथुन के लिए गा अक्षर, कर्क के लिए धा, सिंह के लिए छोटी ई अक्षर है, कन्या के लिए फा, तुला के लिए माँ अक्षर, वृश्चिक के लिए छोटा आ, धनु के लिए ता अक्षर, वृश्चिक धनु के बाद मकर के लिए झा, कुंभ के लिए ढा अक्षर और मीन के लिए भा। ये खास शुभ भाग्याक्षर आपकी स्क्रीन पर चमचमाते हुए आप इन्हें एक सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक से लिख करके अपनी पॉकेट में रख लीजिए और 24 घंटे खिलखिलाते रहिए। बढ़ेंगे आगे, जान लेते हैं आज की दिव्य सक्सेस की। एक बूंद जल अपने अंगूठे पे रखिए और उसे कहीं पर भी अपने ऊपर छिड़क करके निकल जाइएगा। एक बार प्रयोग करके देखिए, चंद्र शुक्र की शुभता आपके साथ पूरे दिन आज चमचमाती रहेगी। बोलिए श्री राधे श्री राधे श्री राधे। छोटा सा प्रयोग तर्क के साथ मजा देता है। होना चाहिए दम, दम होना चाहिए। बढ़ते आगे और जान लेते हैं ऐसे लोग जिनका आज Happy Birthday है, इनका पूरा वर्ष कैसा बीतेगा, आइए जानते हैं।
Happy birthday to you.
तो 11 फरवरी को अगर आप पैदा हुए हैं तो इससे अच्छा कोई मौका नहीं है जब आप आज बड़ी शिद्दत से सारी चीजें अपने आप सुनते चले जाएंगे, सुनते चले जाएंगे, सुनते चले जाएंगे, सब कुछ। आइए पहले सुनाते हैं आपको आपकी शिक्षा के बारे में। तो अगर आपकी उम्र 0 से 25 साल के बीच में है तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि आप कैसा पढ़ेंगे। चंद्र शनि साथ में है तो दुर्व्यसनों की तरफ लेके जाएगा, आपकी शिक्षा प्रभावित होगी, आप दुर्व्यसन में इस साल पढ़ने वाले हैं। तो अगर आपका बेटा आपकी बेटी 11 फरवरी को जन्म पाए हैं तो इनके दुर्व्यसन पर आप ध्यान दे दीजिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि इनका दुर्व्यसन इनको परेशान कर दे। दोस्ती यारी पर बहुत ध्यान दीजिए, गुप्त रूप से अपने बच्चे का औचक निरीक्षण करिए। बच्चा शिक्षा से विमुख हो रहा है और आपको बरगला रहा है, आपको झूठ बोल रहा है। 11 फरवरी का आपका बच्चा है तो आज से आपको सुपर मॉम सुपर डैड बनना है और बच्चे पर बहुत ज़्यादा फोकस करना है। 35 वर्ष के ऊपर के लोग ठीक रहेंगे। मतलब अगर आप शिक्षा के स्तर स्तर से ऊपर उठ गए हैं, व्यापार कर रहे हैं, धन कमा रहे हैं, तो आपके पास धन और व्यापार के बहुत सारे ऑप्शंस शनि और चंद्रमा की युति दे देगा। साझा पार्टनरशिप अगर आपकी थी और आप 11 फरवरी को पैदा हुए हैं तो आपकी पार्टनरशिप टूट सकती है, उसमें आपको लॉस हो सकता है। जमीन जायदाद के सौदों में भी आपको कुछ दिक्कत और धोखा मिल सकता है, तो उसमें भी आपको सावधान रहने की आवश्यकता है, नहीं तो बाद में ये वीडियो देख करके फिर हमारे पास दौड़े दौड़े आएंगे आप। अगर आप 11 फरवरी को पैदा हुए हैं तो विदेश से आपके पास धन बहुत आएगा और विदेश में अगर कुछ आप नया आरंभ करना चाहते हैं तो उसके लिए भी दिन बहुत अच्छा है, बहुत माकूल है। प्रेम संबंधों के मामले में बता देते हैं, और शादीशुदा वाले लोग जो आज 11 फरवरी को पैदा हुए हैं, पूरा वर्ष आपका दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा और आपका प्रेम संबंध, दाम्पत्य जीवन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। पहले से दिक्कत चली आ रही हो तो हम नहीं कह सकते, बट अगर नई आ, मतलब अभी तक कोई समस्या नहीं थी तो ठीक ठाक से आप निकाल लेंगे अपना दाम्पत्य जीवन, उसमें समस्या नहीं आएगी। पति पत्नी अगर दूर रहते हैं और 11 फरवरी को पैदा हुए हैं आप, तो ये आपके लिए और भी अच्छा है। एक वर्ष अभी और करीब आने के लिए विचार न करिएगा, आएंगे तो फिर दिक्कत हो सकती है। प्रेमी संबंध, प्रेम प्रेमी प्रेमिकाओं के लिए तो मामला निगेटिव है, नो, टूट सकता है रिश्ता। स्वास्थ्य के लिए कुछ मेजर डिसीज डायग्नोज हो सकती है, लीवर में प्रॉब्लम हो सकती है, कुछ न्यूरो प्रॉब्लम आपको परेशान कर सकती है और पैनक्रियाज की प्रॉब्लम भी आपको परेशान कर सकती है। थायराइड, शुगर वाले तो अटेंटिव रहेंगे ही। दही चीनी से शिवलिंग पर अभिषेक करना है, ये मैं रोगियों के लिए खास तौर पे बता दिया। दही चीनी मिल जाए तो आप आज जाकर शिवलिंग पर अभिषेक करें, और अगर शादीशुदा है तो पति पत्नी दोनों करें, अगर अविवाहित हैं तो आपको इंडिविजुअल करना है। आइए बता देते हैं आपके लिए आपकी शादी का सालगिरह अगर आज है तो कैसा बीते, अच्छा बीते, उपाय क्या है, आइए जानते हैं। एक नारियल और लाल चुनरी किसी देवी मंदिर में पति पत्नी मिलकर के चढ़ा दें और बच्चों को दान वान दे दें, फल मिठाई बांट दें, बस इतना ही करना है। वक्त है एक छोटे से अंतराल का, देख लीजिए किस शहर में किस तारीख में आप हमसे कब मिल सकते हैं, और उसके बाद पांच वॉइस मैसेज आपके और आज का दिव्य आनंदनाद। अगर आपका प्रेमी और आपके पति दूर रहते हैं तो चाबी कैसे चलाई जाए, कैसे बनाई जाए। जारी ज्योतिष दिशा जल्दी आती होते हैं।
आचार्य संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है।
बहुत स्वागत है आपका, देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह अपने एस्ट्रो फ्रेंड के साथ। पति और पत्नी एक गाड़ी के दो पहिए, एक पहिया दूर रहे दूसरे पहिए को चिंता होती है। तो अगर आपके पति, आज हम चिंता पत्नियों की दूर कर रहे हैं और प्रेमिकाओं की, अगर आपके प्रेमी या आपके पति आपसे दूर रहते हैं, नौकरी करते हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, कोई भी चीज़ कर रहे हैं, किसी भी कारण से दूर अगर रहना है, तो ऐसे में एक चीज़ बहुत ज़्यादा दिमाग में आती है कि कहीं उनका किसी और के साथ कुछ चक्कर वक्कर तो नहीं है। स्वाभाविक है, मानव प्रवृत्ति है, स्त्री सब कुछ शेयर कर सकती है लेकिन अपने बेस्ट हाफ को शेयर नहीं कर सकती। सेम फीलिंग्स पुरुषों के भी मन में होता है। बट आज जो हम प्रयोग बताने जा रहे हैं वो स्त्रियों के लिए बताने जा रहे हैं कि कैसे एक छोटा सा उपाय करके आप अपनी इस चिंता को सदा के लिए दूर कर सकती हैं। थोड़ा सा इंतज़ार करिएगा, पहले जान लेते हैं वॉइस मैसेज पहला किसका है।
चरण स्पर्श गुरु जी, मैं आरती तिवारी इलाहाबाद से। आपका प्रोग्राम बेहद ही खास रहता है, हम सभी आपका प्रोग्राम देखते हैं।
Thank you Aarti
आपकी हर वीडियो लाजवाब हुआ करती है। नई नई जानकारियाँ देने के लिए हम आभारी हैं आपके। फर्स्ट टाइम मैंने जब आपका शो देखा था तब से मैं आपको अपना आइडियल मानती हूँ। गुरु जी, मेरे बेटा का डेट ऑफ बर्थ है 11 फरवरी 2008, birth place Allahabad and time 4:31 PM। उसको स्किन की प्रॉब्लम्स ज़्यादा हुआ करती है। उसका education कैसा रहेगा और आगे चलकर उसका करियर कैसा रहेगा।
जी।
गुरुजी, मेन अगर मेरे बेटा के डेट ऑफ बर्थ से मेरे हस्बैंड के बारे में पता चलता है तो प्लीज़ बताएं। पिछले सात साल से उनके पैरों में प्रॉब्लम्स रहती है, ट्रीटमेंट चल रहा है बट कोई असर नहीं, डॉक्टर भी कुछ बता नहीं पा रहे हैं।
जी। जी।
प्लीज़ गुरुजी बताएं आप, हम तो अब आशा ही छोड़ चुके हैं, बट मुझे आप पर भरोसा है, आप जो भी बताएंगे अच्छा ही बताएंगे।
जी।
धन्यवाद गुरुजी, प्रणाम।
सबसे पहले तो आज आपके बच्चे का जन्मदिन है और बहुत खुशी हो रही कि आज ही आपके बच्चे का ये जन्मांक हमारे सामने आया। तो परमात्मा इसको खूब दीर्घायु दे। बहुत बहुत जन्मदिन की शुभकामनाएं। 11 फरवरी 2008 शाम को 4:31 इलाहाबाद का जन्म है। कुंडली के हिसाब से इसका कर्क लग्न है, मीन राशि है, जन्मांक इसका बेहद उत्तम है, लेकिन कभी भी अपना व्यापार नहीं करेगा। टीचिंग क्षेत्र में ये जा सकता है बच्चा। गवर्नमेंट जॉब के योग लगभग 90% कन्फर्म है। तो पति के विषय में तो इनकी जानकारी इनके जन्मांक से नहीं मिल पाएगी, लेकिन हाँ पति के संघर्ष का समय पता चल पा रहा है।
उपाय के तौर पर हर एकादशी को बच्चे के हाथों से कुछ जल, वस्त्र आदि कुछ भी आप दान करवाइएगा। संयोग देखिएगा, आज एकादशी ही है तो आज से ही इसको आप आरंभ कर सकती हैं। नंबर दो।
हेलो पंडित जी प्रणाम। मेरा नाम शिवानी है, मैं इलाहाबाद से बोल रही हूँ।
वाह, दोनों इलाहाबाद से।
पंडित जी हम आपका प्रोग्राम बहुत ही ध्यान से देखते हैं और जो भी उपाय वगैरह आप बताते हैं उन्हें फॉलो करते हैं और हमें फ़ायदा भी हुआ है और हमें आपकी बातों से बहुत ज्ञान मिला है, बहुत अच्छा लगता है हमें आपकी बातें सुनना और हमारे घर में सब आपका वीडियो देखते हैं। पंडित जी मैं अपने फ्यूचर के बारे में कुछ जानना चाहती हूँ।
जी।
मेरा डेट ऑफ बर्थ है सात जुलाई उन्नीस सौ नब्बे और मेरा जन्म स्थान है इलाहाबाद और मेरा जन्म का समय है रात्रि के ग्यारह पैंतालीस। पंडित जी मैं ये जानना चाहती हूँ कि जिनसे मैं विवाह करना चाहती हूँ क्या उनसे मेरा विवाह हो जाएगा, और अगर उनसे मेरा विवाह होगा तो कब हो जाएगा?
जी। जी। जी।
क्योंकि मैं बहुत सालों से इंतज़ार कर रही हूँ और मैं ये चाहती हूँ कि बस इन्हीं एक दो महीने के अंदर हमारा विवाह अब हो जाए।
जी।
प्रणाम पंडित जी।
हंड्रेड परसेंट उन्हीं से आपकी शादी होगी और जब आप चाहती हैं तभी होगी। हमारी बहुत सारी शुभकामनाएं। एक केले का पौधा तुलसी के पौधे के साथ किसी भगवान श्री राम या विष्णु आदि के मंदिर में कहीं आप रखाएं। खूब सात्विक रहिएगा। पत्थर पहनी होंगी तो निकाल दीजिएगा, पत्थर सत्यानाश करते हैं। और सात्विक रह करके भगवान विष्णु की पूजा कर लीजिए थोड़ा सा। चट मंगनी पट गया। बहुत शुभकामनाएं। वॉइस मैसेज नंबर तीन।
नमस्ते आचार्य जी, सादर प्रणाम, राधे राधे।
नमस्ते श्री राधे
मेरा नाम मीनाक्षी शर्मा है, मैं जयपुर से बोल रही हूँ।
जी मीनाक्षी
मैं आपका कार्यक्रम यूट्यूब पे देखती हूँ, बहुत अच्छा लगता है। और पहले भी मैं आपका कार्यक्रम टीवी में देखा करती थी, आज तक में, सुबह के समय जब सात बजे आता था, फिर बीच में छोड़ दिया था और अब यूट्यूब पे देखते हैं, बहुत अच्छा लगता है हमें ये कार्यक्रम।
जी। मीनाक्षी जी। जी जी। Thank you.
आ, कुछ इनसे सीखने को भी मिलता है, कुछ बातें सीखने को भी मिलती है, कुछ जो आप उपाय बताते हैं वो करते भी हैं हम लोग।
Thank you.
आ, मुझे मेरे बेटे के लिए पूछना है।
हम्म
मेरे बेटे की डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ है तीस मार्च उन्नीस सौ पचानवे, सुबह आठ बज के छत्तीस मिनट का टाइम है और जयपुर का जन्म स्थान जयपुर का ही है। उसके लिए पूछना है उसकी सरकारी नौकरी लगेगी या नहीं। उसके उसने एम कॉम कर रखा है, अकाउंट्स के फील्ड में काम भी करता है, लेकिन कोई अच्छी जॉब नहीं है।
जी। हम्म
प्लीज़ कृपा करके कुछ बताइए और इसके दाम्पत्य जीवन के लिए भी कुछ बताएं।
नमस्ते, सादर प्रणाम, चरण स्पर्श।
जरूर। बच्चे के जन्मांक के अनुसार देखिए सरकारी नौकरी तो शत प्रतिशत है और अकाउंट सेक्शन में ही इनका रहेगा। चंद्रमा, बुध और सूर्य एक साथ इनके बारहवें घर में बैठे हैं। मंगल इनका नीच का है, दसम को उच्च दृष्टि से देख रहा है। जबरदस्त मंगल है। मंगलवार का व्रत करवा दीजिएगा और मंगलवार के दिन सुंदरकांड का पाठ करें, सात्विक आहार ग्रहण करें, बड़ों का आशीर्वाद लेते रहें और जितना हो सके अपने आप पे भरोसा करें। श्री राधे।
गुरु जी प्रणाम। आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है।
धन्यवाद।
आपकी हर बातें सटीक बैठती हैं।
Thank you.
आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं प्रोग्राम आपका रोज़ देखता हूँ, बहुत अच्छा लगता है। मैं राकेश कुमार, बीकानेर, राजस्थान से।
जी।
मेरी जन्म तिथि 11 जून उन्नीस सौ अड़सठ, समय सुबह पाँच बज के सोलह मिनट, जिला सीकर, राजस्थान में। मैं अभी भयंकर आर्थिक परेशानी से जूझ रहा हूँ।
जी राकेश जी।
बहुत ज़्यादा कर्जा हो गया है, कहीं से कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा है। नौकरी छोड़ने का मन बना रहा हूँ।
जी। जी।
मैं क्या काम करूँ जिससे मुझे अच्छा पैसा मिले? धन्यवाद।
देखिए राकेश जी, कुंडली आपकी महाकर्ज में सदैव रखने वाली कुंडली है, तो इसमें मैं नौकरी छोड़ने की सलाह कतई नहीं दे सकता। बहुत भाग्यशाली हैं कि आपका वॉइस मैसेज बहुत समय सेलेक्ट हुआ है। आप बिल्कुल छोड़ने के कगार पे थे और अगर छोड़ देते तो आप हैंड टू माउथ रह जाते। मंगलवार के दिन व्रत करिएगा। प्रत्येक शनिवार को उड़द की खिचड़ी किसी मिट्टी के बर्तन में रख करके और कहीं किसी सुनसान जगह पर रख के आइएगा। धीरे धीरे आपका मन लगेगा। कर्ज से कभी मुक्ति नहीं पाएंगे जल्दी राकेश जी। तो बस ये दो उपाय करते रहिएगा और जयपुर में मिलने के लिए भी आप समय ले सकते हैं। Last voice message.
गुरु जी श्री राधे।
श्री राधे
मेरा नाम शारदा प्रसाद गोस्वामी है।
जी।
मैं प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश से बोल रहा हूँ।
गोस्वामी जी। जी।
और आपने दो महीने पहले हमारी आप मेल सेट किए थे, उसमें आप बताए थे कि हम बैंक में था उससे जॉब के लिए बताए थे, तो अभी तक तो मिली नहीं है। तो उसमें हम क्या करें, कोर्ट केस करना पड़ेगा, कैसे मिलेगा, थोड़ा हमको उपाय बताइए गुरु जी, थोड़ा परेशान हैं। और मुझे विश्वास है आप जो बताएंगे सही बताएंगे और उसमें सफलता मिलेगी।
अच्छा।
अभी तक आपने जो भी बताया है मुझे काफ़ी कुछ सीखने को मिला है, काफ़ी अच्छा लगा है और काफ़ी परिवर्तन भी है।
अच्छा। अच्छा।
तो मुझे आपसे विश्वास है कि अगर आप कुछ हमारा बता दें तो बड़ा आपका आशीर्वाद होगा गुरुजी।
हम्म।
मेरा डेट ऑफ बर्थ है तेईस चार उन्नीस सौ सतासी, सुबह सात बज के दो मिनट में, प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश, पट्टी में जन्म स्थान है मेरा।
श्री गुरु राधे प्रणाम।
चलिए गोस्वामी जी, कुंडली आपकी दो राय नहीं कि सरकारी नौकरी की तरफ शत प्रतिशत इशारा कर रही है, लेकिन हो सकता है कि आपको केस आदि करना पड़े, तो आप वो टेक्निकल चीज़ों को अपने देख लीजिएगा कि आपको करना है कि नहीं करना है, बट कर लेंगे तो शायद शीघ्रता से इसमें मिल जाए। शनि मंगल में दृष्टिगत संबंध है, प्रत्येक प्रातः आप सुंदरकांड का पाठ करिए और शनिवार के दिन एक छोटा सा प्रयोग, कच्चा कोयला सर से वारिए 3 बार एंटी क्लॉकवाइज वामावर्त और कपूर से घर के बाहर जला दीजिएगा। बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत सारा आशीर्वाद और प्यार। आइए बताते हैं, अगर आपके पति या प्रेमी आपसे बहुत दूर रहते हों, जहां पर आपका पहुंच पाना संभव नहीं है, जहां पर आप निगाह नहीं रख सकती हैं, ऐसे में आपको एक चिंता और डर सताती है, क्या कहीं भटक ना जाएं, कहीं बहक ना जाएं। <coughs> लाजमी है। पति के हाथ की लकीरों को मंगा लीजिएगा और अगर उनके हाथ में जीवन रेखा और शीर्ष रेखा के बीच में बहुत गैप रहे और हृदय रेखा से बहुत सारी शाखाएं नीचे की तरफ गिर रही हों तो आपका चिंता करना जायज़ है और स्वाभाविक है। ऐसे में आपको बस एक काम करना है, वो ये रहा आपकी स्क्रीन पर, 3 सुपारी ले लीजिएगा, पति और पति या फिर प्रेमी की फ़ोटो के साथ सफ़ेद रुमाल में रखकर अपने सिरहाने रख लीजिए। किसी भी बुधवार को रख करके इसको सोया जा सकता है या आज भी रख सकती हैं। शनिवार के दिन सुपारी को कहीं ले जाकर जल प्रवाहित कर लें, फोटो को अपने पर्स आदि में कहीं रख लीजिए। बस इतना करिए और इसका चमत्कार आपके समक्ष दिखाई दे जाएगा। हर प्रकार से आपका पति या आपका प्रेमी आपका रहेगा। हमारी शुभकामनाएं आप सबके लिए। परमात्मा सदैव आप लोग को प्रसन्न रखे, शुभता दे। फिलहाल के लिए अनुमति दीजिएगा, लेकिन हमारे इस कार्यक्रम को जितना हो सके आप लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें, साझा करें, सब्सक्राइब करें और हंसते रहें। देखते रहें ज्योतिष दिशा, सत्य की राह। नमस्कार।
आचार्य संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.